सूर्य का कर्क राशि में गोचर हो रहा है 16 जुलाई 2023 को। सूर्य 16 जुलाई 2023 की प्रातः लगभग 5 बजे अपना राशि परिवर्तन कर लेंगे। कर्क राशि में जो है उसके स्वामी है चंद्रमा, और जो कि सूर्यदेव के परम मित्र हैं। तो सूर्यदेव बुध की राशि मिथुन से निकलकर कर्क राशि में 16 जुलाई को गोचर करेंगे और यहाँ पर 17 अगस्त 2023 की दोपहर लगभग तेरह बज के अट्ठाईस मिनट तक रहेंगे और उसके बाद अपनी स्वराशि में प्रवेश कर जाएंगे सिंह में। इस प्रकार सूर्य का एक माह का यह गोचर सभी बारह राशियों पर अलग-अलग प्रभाव डालेगा। सूर्य एक अग्नि प्रधान ग्रह है, जबकि कर्क एक जल तत्व राशि है। तो कर्क राशि में जब सूर्य का गोचर होगा तो क्या प्रभाव होगा? अब इस गोचर का सबसे ज्यादा प्रभाव किसको होगा? जो लोग कर्क राशि के जातक हैं, जो कर्क राशि की महिला हैं, जिनको कर्क राशि की दशा महादशा चल रही है, जिनका संबंध सूर्य का कर्क राशि से हो रहा है, जो कर्क राशि के नक्षत्रों में पैदा हुए हैं, जो कर्क राशि से संबंधित कोई नौकरी या बिजनेस करते हैं। सूर्य को धरती पर प्रकाश देने वाला और ऊर्जा देने वाला ग्रह माना गया है और प्रत्यक्ष देवता है। प्रत्यक्ष देवता का मतलब वो देवता जिनको हम रोज प्रतिदिन देख सकते हैं। अगर धरती पर सूरज ना उगे तो आप सोचिए क्या होगा। इसलिए सूरज को सर्वाधिक स्थान दिया गया है भारतीय ज्योतिष में। सूर्यदेव ग्रहों के राजा है और जो प्रकाश है वो सूर्यदेव ही देते हैं। सभी ग्रहों को सूर्य से ही प्रकाश मिलता है और सभी ग्रह सूर्य के चक्कर लगाते हैं। सूर्य की कृपा होगी तो व्यक्ति को राजकाज मिलता है, अच्छी नौकरी मिलती है, अच्छा पद प्रतिष्ठा मिलता है, राजनीतिक सफलता मिलती है। तो आइए जानते हैं अब आपकी राशि को क्या मिलने वाला है। मेरा नाम है astrologer सचिन सिक्का और मैं आपके लिए सूर्य के गोचर का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका विस्तार से चर्चा करूंगा। कुछ उपाय भी बताऊंगा जिनको करने के बाद आपको राहत मिलेगी अगर आपका सूर्य खराब हुआ तो। तो चलिए शुभारंभ करते हैं और अपने आने वाले वक्त को जानते हैं और कमजोर सूर्य अगर है तो उसको मजबूत बनाने का उपाय भी जानते हैं। अब हम बात करेंगे आपकी राशि की और यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आप लग्न राशि से भी देखकर लाभ ले सकते हैं। अब ध्यान से सुनिएगा, हम करने वाले हैं आपकी राशि का शुभारंभ।
मेष राशि राशि चक्र की पहली राशि, मंगल आपकी राशि के स्वामी हैं और मंगल के साथ सूर्य की मित्रता है। मेष राशि के जातकों के लिए सूर्य पंचम भाव के स्वामी हैं, जैसा कि आप इस कुंडली में देख रहे हैं। सूर्य का कर्क राशि में गोचर आपके करियर के लिए अनुकूल रहने की संभावना है। यदि आप सरकारी क्षेत्र में काम करते हैं तो आपको और भी अधिक उन्नति प्राप्त होगी, जबकि निजी क्षेत्रों में काम करने वाले लोगों के अधिकारों में बढ़ोतरी होगी। चौथे घर में सूर्य आमतौर पर व्यक्ति को तनावग्रस्त रखता है, लेकिन ऐसा जातक हमेशा तनावों के बाद सुख को पा लेता है। आप अपने परिवार की, अपने निजी जीवन से घिरे हुए रहेंगे। आप अपने परिवार के बारे में बहुत अच्छा सोचेंगे, अपने निजी जीवन के बारे में अच्छा सोचेंगे, अपनी पर्सनल लाइफ को, अपने निजी जीवन को कैसे अच्छा किया जाए इसके बारे में सोच विचार करेंगे। अपने परिवार की जिंदगी को, परिवार के सदस्यों की जिंदगी को कैसे बेहतर किया जाए उसके प्रति संवेदनशील होंगे। आप अपने परिवार को हमेशा ऊंचा देखना चाहेंगे, हंसी खुशी से भरा देखना चाहेंगे और कोशिश करते रहेंगे कि मैं अच्छा कमाऊं, मेरी नौकरी अच्छी हो, मेरी पढ़ाई अच्छी हो, जिससे मैं परिवार को खुश कर सकूं। तो कहीं ना कहीं आपके निजी क्षेत्र में आपके अधिकारों में वृद्धि होगी, आप बड़े पद की प्राप्ति करेंगे, आपकी नौकरी के प्रयासों में आपको सफलता मिलेगी। व्यवसाय करने वालों के लिए भी स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, आप अपना व्यवसाय को एक ना एक जगह पर स्टैब्लिश कर पाएंगे। पारिवारिक जीवन में थोड़ी समस्याएं आ सकती हैं, लेकिन आप उनके हित के लिए काम करेंगे। वाद विवाद, लड़ाई झगड़ा, थोड़ा उग्र स्वभाव हो सकता है। परिवार के लोगों से थोड़ी सी तू तू मैं मैं हो सकती है, लेकिन ये कोई बहुत ज़्यादा बड़ा वो नहीं होगा, बवाल नहीं होगा, छोटा मोटा चलता रहेगा। इस समय आप अपनी खुशियों को प्राप्त करने के लिए, परिवार की खुशियों को प्राप्त करने के लिए कुछ खरीदारी भी कर सकते हैं। हाँ, ध्यान रखिएगा, अगर आपको हृदय रोग है, आपको एसिडिटी है, कोलेस्ट्रॉल है, बीपी की समस्या है, तो अपने डॉक्टरी चेकअप कराते रहिए, स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। बहुत ज़्यादा उल्टा सीधा खा लेने से पेट में गैस वगैरह भी बन सकती है। आपका जो सूर्य है वो आपको आपके लक्ष्यों तक लेकर जाएगा। आपका लक्ष्य है नौकरी में कुछ पाना, आपका लक्ष्य है व्यापार में छा जाना, पढ़ाई लिखाई में आगे बढ़ना, जो भी आपका लक्ष्य है। किसी का लक्ष्य है खेल कूद में आगे बढ़ना, किसी का लक्ष्य है खाना बहुत अच्छा बनाना, किसी का लक्ष्य है हमें पायलट बनना है, किसी का लक्ष्य है डॉक्टर बनना है। तो जो भी आपका लक्ष्य है सूर्य उसमें आपकी मदद करेंगे। सूर्य आपको आर्थिक रूप से समृद्धशाली बनाएंगे, क्योंकि आपके भीतर बचत करने की प्रवृत्ति को भी देंगे। आप देखने में रूपवान होंगे, लेकिन छोटी मोटी चिंताओं के साथ आप बड़ी बड़ी सफलताओं को हासिल करेंगे। सूर्य यहाँ पे कई बार आपकी परिवार से दूरी भी करवा देते हैं, यानी कि आपको काम के सिलसिले में कहीं दूसरे देश प्रदेश जाना पड़े, ट्रांसफर हो जाए कुछ दिनों के लिए।
कई बार आप दूर जाने की वजह से अपने परिवार के साथ नहीं रह पाते हैं और इसका आपको आपको लगता है कि मैं साथ होता तो अपने माता पिता की, अपने बीवी बच्चों की और अच्छी तरह देखभाल कर पाता। इसका थोड़ा सा आपको दिल में खटास रह सकती है, लेकिन काम है तो जाना पड़ेगा। आप कई बार अगर आपका सूर्य खराब होगा तो आप एक घर में रह भी रहे होंगे तो फिर मनमुटाव हो जाएगा। सूर्य की स्थिति भाइयों, भाई जो हैं आपके लिए, उनमें सद्भाव आएगा, भाइयों से रिश्ते अच्छे होंगे। इस समय में आप कोई अच्छा ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। आप अपनी जन्मभूमि को बहुत अधिक महत्व नहीं दे पाएंगे, बल्कि आप कहीं दूर भी जा सकते हैं। आपका ट्रांसफर किसी दूसरी जगह पे हो सकता है, या फिर आप कहें कि आपको विदेश जाने का मौका लग जाए, अगर आप इस योग्य हैं कि आप और आपका काम है विदेश जाने से संबंधित। इस समय में आप सोने चांदी के जो व्यापारी हैं उनके लिए अच्छा रहेगा। यात्राएं लाभकारी रहेगी। यदि कुछ नया करने की कोशिश करेंगे या कुछ नया करना चाहते हैं तो लाभप्रद रहेगा। ध्यान रखिएगा, किसी भी बुरी लत में मत पड़िएगा, वरना बुरी लत छोड़ने में कठिन समय लगेगा। ससुराल पक्ष की तरफ से बोलचाल ठीक ठाक रहेगी। आंखों में कोई समस्या हो सकती है, चश्मे का नंबर बढ़ सकता है, आंख में चोट लग सकती है या जलन हो सकती है। आपको लालच से बहुत दूर रहना है और आपको अगर लालच लालचपन आपके मन में आया तो फिर दिक्कतें पैदा हो जाएंगी। सूर्य जो है इसकी आराधना करिए। सूर्य धरती पर सबसे बड़ा ग्रह है ऊर्जा देने वाला, तो इसकी ऊर्जा को अपने अंदर समाइए और उससे आप एनर्जेटिक होकर आगे बढ़िए। और इस समय में आप बुद्धिमान होंगे, दयालु होंगे, एक अच्छे प्रशासक होंगे। आपके पास आमदनी का निरंतर साधन होगा, आपकी आमदनी में कोई कमी नहीं आएगी। एक बड़ा धन कमाने में आप कामयाब रहेंगे और प्रसिद्ध व्यापारी भी बन सकते हैं, प्रसिद्ध कर्मचारी भी बन सकते हैं नौकरी में। लालच करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, लालच की वजह से सूर्य खराब हो जाएगा और बहुत ज़्यादा धन जोड़ने की इच्छा भी कुछ लोगों में जागृत हो सकती है। इस समय में आपको आपकी माँ, आपकी बुआ या आपकी माँ की उम्र की जो महिलाएं हैं उनका खूब प्यार और स्नेह मिलेगा। आप दिल से माँ बाप से मोहब्बत करेंगे, परिवार से मोहब्बत करेंगे, लेकिन काम के सिलसिले में इतना भागदौड़ होगी कि आप उनको वक्त नहीं दे पाएंगे या आपका ट्रांसफर हो सकता है। प्रॉपर्टी डीलर, ट्रांसपोर्ट वाले कामों में बहुत लाभ होगा। लालची आदतें और मुफ्तखोरी और चोरी की आदत जिनके मन में है, जिनकी ऐसी आदतें हैं, उनको बहुत नुकसान होगा। पिता से थोड़ी सी तूतू मैं हो सकती है। लॉन्ग टर्म प्रॉपर्टी में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। जो लोग लोहे या लकड़ी का व्यापार करते हैं वो थोड़ा सा सावधानी से करें, नुकसान हो सकता है। सोने चांदी या कपड़े का काम बहुत अच्छा चलेगा। मांसाहार का त्याग करें। सरकारी अधिकारियों से लड़ाई झगड़ा या तर्क वितर्क ना करें। मछली पालन भी ना करें और मछली खाएं भी ना, और बुरे काम में लिप्त ना हो।
अपने पैतृक घर में अंधे लोगों को रोटी खिलाना आपके लिए अनुकूल रहेगा। सोना पहने, बंदरों को गुड़ खिलाएं और तांबे की गड़बी में मूंग साबुत दाल भरकर जल प्रवाह करें। गाय कुत्ते की सेवा करें। ये बीच बीच में मैंने आपको उपाय भी बता दिए। अब आगे बढ़ते हैं। अब ये गोचर कुंडली जो आपके समक्ष एक बार फिर से आ गई, सूर्य चौथे घर में बैठे हैं तो सूर्य पंचम भाव के स्वामी हैं, जहां पर पांच नंबर लिखा है और इसकी दृष्टि कहाँ पर जा रही है, सातवीं दृष्टि दसवें घर पर। तो सूर्य पंचम भाव के स्वामी है तो ये घर भी एक्टिवेट होगा, दसवां घर भी एक्टिवेट होगा। तो पंचम भाव के स्वामी है तो रचनात्मक कार्यों का प्रतिनिधित्व करेंगे आप। आप हमेशा आकर्षण का केंद्र बने रहेंगे, लोग आपके आसपास घूमते रहेंगे। आपका अंदर आत्म सम्मान होगा, आपके अंदर आत्मविश्वास होगा। सूर्य आपको बलशाली बनाएंगे। आपके बच्चे अगर हैं तो आप उनकी भलाई के लिए काम करेंगे, आप बच्चों की तरक्की के लिए काम करेंगे, बच्चों की प्रोग्रेस को लेकर आप चिंतित रहेंगे, कैसे मैं और इनको सफलता दिलाऊं। कई बार कुछ माँ बाप होते हैं जो खुद कम पढ़े लिखे होते हैं, लेकिन काम धंधा अच्छा है तो चाहते हैं कि मेरे बच्चे और अच्छा पढ़ें, तो आप इस तरीके से उनको और पढ़ाने की तरफ रहेंगे और सुविधा देने की तरफ रहेंगे। मजबूत सूर्य आपके बच्चों के करियर को बहुत अच्छा कर देगा, पढ़ाई लिखाई को बहुत अच्छा कर देगा और आपके बच्चों के साथ साथ आपके करियर में भी बढ़ोतरी आ जाएगी। आपके बच्चों को प्रगति मिलेगी, भागदौड़ बढ़ेगी। उच्च रक्तचाप, ब्लड प्रेशर है तो मैं फिर कहूँगा, या एसिडिटी है, गैस है तो सावधान रहें। और सूर्य की दृष्टि दशम भाव पर होगी तो आपके करियर को लेकर आप सीरियस होंगे, आप अपने लक्ष्य तक पहुंचने की हर संभव कोशिश करेंगे, मेहनती और वफादार होंगे, आप एक अच्छे टीम के लीडर होंगे, बड़े-बड़े काम करेंगे। आपके करियर में उच्चतम स्थान पर पहुंचने के लिए आप घबराएंगे नहीं और आ, काम करेंगे। उसके लिए चाहे पढ़ाई हो, लिखाई हो या अपने अनुभव का प्रयोग हो। सरकार से लाभ मिलेगा, आर्थिक रूप से आप बहुत मजबूत होंगे, सरकारी नौकरी और सरकारी वाहन का सुख मिलेगा, प्राइवेट नौकरी भी मिल सकती है। एक और उपाय बता रहा हूँ, सर पर एक सफेद रंग की टोपी लगा लीजिएगा, भाग्य के दरवाजे खुल जाएंगे। आप जहां जाएंगे वहां आसपास के लोग आपको पसंद करेंगे। आपको कभी भी जुए सट्टेबाजी की तरफ नहीं जाना है, वरना दिक्कत हो जाएगी और रोमांटिक जीवन भी होगा। नृत्य, संगीत, अभिनय, कला, टेलीविजन, फिल्म निर्माण, निर्माता, निर्देशक, राजनीति के क्षेत्र से जुड़े लोगों को भी सफलता मिलेगी। सूर्य आपको सामर्थ्यवान बनाने के लिए यहाँ पर आए हैं और शत्रु का विनाश करने आए हैं। आप ऐसा भी समझ सकते हैं जैसे वकील का बेटा वकील, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर, बिजनेसमैन का बेटा बिजनेसमैन। तो हो सकता है आप एक डॉक्टर हो तो आपका बेटा भी अगर इस योग्य है तो आप उसको डॉक्टरी की पढ़ाई के लिए उसकी तैयारी करा दें, वकील है तो वकालत पढ़वा दें, इंजीनियर है तो इंजीनियर बना दें, बिजनेसमैन है तो बिजनेसमैन बना दें। तो यानी कि आप अपने बच्चों को भी अपने सेम प्रोफेशन में लाने के बारे में भी सोच सकते हैं या ला ही ले ही आएंगे।
या उनकी स्टडी उस तरीके की कराएंगे वो भी इसी सेम प्रोफेशन में जाएं। तो आजीविका के बंद रास्ते खुल जाएंगे, सरकारी अर्ध सरकारी कंपनियों में नौकरी लगेगी, जो कच्चे थे वो पक्के हो जाएंगे। तो कुल मिलाकर आपके लिए एक विशेष स्थिति बन रही है। आपके लिए ऐसा कह सकते हैं जुलाई और अगस्त दोनों महीने शुभ रहेंगे सूर्य के इस प्रभाव से। उपाय मैंने बीच-बीच में बता दिए हैं, अगर नहीं आपने सुने हैं तो फिर से एक बार वीडियो सुन लीजिएगा, बीच में बड़े शानदार उपाय बताएं तो सूर्य बढ़िया हो जाएंगे। अंत में मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराएं। अगर आपका सूर्य कमजोर है तो उसे मजबूत बनाकर जीवन के सारे सुख पाएं। हरिओम, नमस्कार।